cbi निदेशक को छुट्टी पर भेजने को सुप्रीम कोर्ट ने गलत बताया है। अब alok verma ड्यूटी ज्वाइन करेंगे, लेकिन उनके पास नीतिगत फैसले लेने का फिलहाल कोई अधिकार नहीं होगा।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा, cbi निदेशक alok verma को छुट्टी पर भेजने का फैसला गलत था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि alok verma पर पहले चयन समिति से सलाह लेनी चाहिए थी। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला alok verma के पक्ष में दिया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जरूरत पड़ी तो alok verma पर आगे की कार्रवाई हो सकती है। alok verma और राकेश अस्थाना के बीच विवाद हुआ, जिसके बाद दोनों छुट्टी पर भेजे गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया कि alok verma फिलहाल नीतिगत फैसले नहीं ले पाएंगे। cbi में बड़े विवाद के बाद अचानक alok verma और राकेश अस्थाना को छुट्टी पर भेजा गया था। इसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा।
वित्त मंत्री Arun Jaitley ने कहा है कि alok verma को छुट्टी पर भेजने का फैसला सीवीसी की सिफारिश पर लिया गया था और इसे किसी राजनीति से जोड़कर न देखा जाए।
वित्त मंत्री Arun Jaitley ने कहा है कि alok verma और राकेश अस्थाना को सीवीसी की सिफारिश पर छुट्टी पर भेजा गया था। दिल्ली में Arun Jaitley ने कहा कि alok verma पर सरकार सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानेगी। ये बातें आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद वित्त मंत्री Arun Jaitley ने कही। Arun Jaitley ने कहा कि alok verma मामले पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। Arun Jaitley ने कहा, cbi की विश्वसनीयता और निष्पक्ष जांच के लिए फैसला लिया गया था। वित्त मंत्री ने साफ किया कि सरकार किसी व्यक्ति विशेष के पक्ष या विपक्ष में नहीं है।
से पहले भी कहा था जिस दिन कार्रवाई की गई थी, सरकार का किसी व्यक्ति विशेष के पक्ष या विपक्ष में रवैया नहीं है। दो बड़े अधिकारियों के बीच में आरोप प्रत्यारोप थे, तो सरकार ने उसी ईमानदारी की नीयत के साथ सीवीसी की रिकमेंडेशन को स्वीकार किया था। आज उसका एक री इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, उसके अनुकूल सरकार अपनी कार्रवाई करेगी।